आज हमने आफिस अंबाला तो कांग्रेस पार्टी के बिधायकों की बैठक बला कर उनकी विदानसवा शेतर के बारे में पूछा गया और एक निति गत फैंसला किया गया कि जो बिधायकों को, जितने भी बिधायक है, उन्होंने एक नितिकत फैसला किया, और मैं सभी बिधायकों का धन्यवाद करना चाहता हूं, उन्होंने कहा, हमाचल भवान, हमाचल सदन में जो हमारे रूम, जो थे, वो थोड़े कम पैसे लिए जाते थे बिधायकों से, और आमदमी से ज़दा पैसे लिए जाते थे इस दृष्टिご黂से हमने एक फैसला किया कि हमाचल ववन और हमाचल सदन में या उनके परिवार बधैकों के जो परिवार के है जो आम नागरिक से पैसा लिए जाता है वही बिधायकों के से लिया जाएगा अधिकारियों से लिया जाएगा और आम नागरिकों से लिया जाएगा इस संदर में हमने एक नितिगर्थ फैंसला किया कि बिधायक भी आम नागरिक की तरह सब ड्यूज पे करेंगे ये विदायकों का फैंसला है और अभी cabinet का विस्तार होना है पहली cabinet में हमने कहा है कि हम OPS लागू करेंगे दो योजनाई लागू करेंगे जैसे ही पहली cabinet होगी उसके बाद उस फैंसले के बारे में आपको बता दिया जाएगा आम नागरी की तरह सभी विदायकों से हमाचल मिलती है तुरुंत परवाव से उन सुविधाओं को बापिस ले लिया गया है और जो सुविधाओं आम नागरी को मिलती है वो सुविधाओं के अनुसार उनको भी पे करना पड़ेगा बहुत बहुत धन्यवाद है